हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे LKN versus DC Dream11 prediction के बारे में। लखनऊ सुपर जायंट्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में ये मैच है। बेहद इंटरेस्टिंग मैच क्योंकि ये खेला जाएगा इकाना स्टेडियम में। थोड़े से शेड्स ऑफ ओल्ड इकाना के देखने को मिले थे लास्ट मैच में, जहां थोड़ी स्लोइश पिच देखने को मिली थी। बहुत मजेदार ये मैच होने वाला है। दो टीम्स का मैच जो टक्कर की टीम्स हैं, लेकिन दिल्ली थोड़ा सा हार के आ रही है, मिचेल मार्श की एब्सेंस सता रही है। देखते हैं वो कमबैक करेंगे कि नहीं। सारी बातें इस वीडियो में करूंगा, आपको वीडियो पूरी की पूरी देखनी है विदाउट स्किप किए। स्मॉल लीग वीडियो अगर आपने नहीं देखी जल्दी से देखें, उसमें मैंने बहुत अच्छी अच्छी बातें आपसे करी थी। अगर आप वो देखेंगे आपको सारे मैचअप्स पता रहेंगे, सब पता रहेगा किसको मैं क्यों ले रहा हूँ ग्रैंड लीग में। तो पहले जाके लॉजिक समझे, यहाँ हम ग्रैंड लीग की बोल्ड प्रिडिक्शन देखेंगे, कुछ रिस्की काम करेंगे जैसे हम कर रहे हैं और बहुत बढ़िया विन भी कर रहे हैं दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आ गया हूं आगे आपको लेकर ड्रीम टीम्स पे, जो लास्ट ईयर की ड्रीम टीम रही थी। एक ही मैच हुआ था लास्ट ईयर उनका, मैच नंबर थ्री था आईपीएल 2023 का। भाई उस मैच में बहुत तगड़ी स्कोरिंग हुई थी और काइल मायर्स काम करके गए थे। अब तो काइल मायर्स को खिला नहीं रही लखनऊ, लेकिन फिर भी अगर खेलते हैं इंपॉर्टेंट है। अब इसमें आवेश खान, सरफराज खान, राइली रसो, सकारिया, मार्क वुड, ये इस टीम में हिस्सा थे, इन पे मत ध्यान देना। ये वाले मैच में मार्क वुड ने बहुत विकेटें ली थी, अभी ये खेल नहीं रहे, और बिश्नोई ने काम किया था, खलील अहमद ने काम किया था। आवेश और सकारिया अब इनकी टीम में नहीं है। अक्सर ने काम किया था, निकोलस पुरान, वार्नर ने काम किया था, या ये है ना ये है। तो भाई काफी हद तक ना प्लेयर्स इतने चेंज हो गए हैं, जो जो ड्रीम टीम में थे आपको मैंने दर्शा दिए हैं। मैं दोस्तों आपको लेके आया हूं अपनी विनिंग्स पे। मेरी विनिंग्स देख रहे हो बहुत सारी तगड़ी तगड़ी, डेढ़ लाख, एक लाख, वाह वाह, पचास हजार। अरे विनिंग देख के क्या करोगे मेरे भाई, जब इतना स्किल दे रहा हूं। स्किल देखो, पैसा दिखाने वाले तो दुनिया में आधे बैठे हैं, तभी तो आप यूट्यूब पे cric11forecast को देख रहे हो, क्योंकि जब नब्बे चैनल पैसा दिखा के अपने सब्सक्राइबर्स को खरीद रहे हैं या उल्लू बना रहे हैं, मैं आपको स्किल दे रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, काबिल बना रहा हूँ। और एजुकेटेड लोगों को पता है सही चीज क्या है, तो एजुकेटेड लोग अपने यहीं पे मिलेंगे जो समझदार हैं, जो सही चुनाव करना जानते हैं। वरना उल्लू बनाने वालों के पास जाना है तो आपकी मर्जी, लौट के तो आपको सही जगह आना ही है cric11forecast पे। आज नहीं तो कल समझ ही जाओगे कौन कौन आपको सही बता रहा था। अब दोस्तों आपको टेलीग्राम में जुड़ जाना चाहिए, यहाँ पे आपको सारी बातें बताता हूँ, इंफॉर्मेशन देता हूँ। बेल आइकन तो आप यूट्यूब का प्रेस कर चुके हो, नहीं किया तो कर दोगे, लेकिन टेलीग्राम में भी जुड़ना है, क्योंकि भाई यहाँ पे मेरे ऑडियोज आते हैं, गेम चेंजर आते हैं जो आखिरी मिनट तक आपको जिताते हैं। जल्दी से आ जाओ, पांच लाख बीस हजार लोग जुड़ चुके हैं, कोई पैसा आपसे नहीं मांगा जाएगा टेलीग्राम पे, जस्ट आपको आना है, सारी चीजें देखनी है। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। मैं आपका विदाउट टाइम वेस्ट किए आगे चलना चाहूंगा। जहां आप देख रहे हो लखनऊ की लाइनअप, लखनऊ की एक बड़ी न्यूज है, इनके fast bowler Mayank Yadav injured है। मयंक यादव इंजर्ड है, मोहसिन खान की इंजरी की कंसर्न था, फिट हो गए कि नहीं कहना मुश्किल है। तो हो सकता है आपको अरशद खान यहाँ पे पहली बारी लखनऊ से खेलते दिख जाए। लास्ट ईयर ये मुंबई इंडियंस से खेले थे, बढ़िया प्लेयर है, लेफ्ट आर्म फास्ट करते हैं, थोड़े हार्ड हिट भी लगा लेते हैं। ध्यान रखना रवि बिश्नोई से पहले ही आ जाएंगे बैट करने, क्योंकि इनकी डोमेस्टिकली रेप्यूटेशन है मध्य प्रदेश के लिए खेलते हुए हार्ड हिट बल्ले से लगाने की। तो फास्ट बॉलिंग भी है इनका, लेकिन हार्ड हिट भी मारते हैं बल्ले से। टीम बढ़िया है, अच्छे खासे लेफ्ट हैंडर रखती है, ये देख के चलना। तो ये अब हम लेफ्ट हैंडर्स देख रहे हैं और एक कारण से लेफ्ट हैंडर्स आपको दिखा रहा हूँ। Quinton de Kock, Devdutt Padikkal, निकोलस पुरान और कृणाल पांड्या, क्योंकि इनके सामने कोई सामने ऑफ स्पिनर हुआ तो वो तगड़ा काम कर सकता है इतने लेफ्ट हैंडर्स के आगे। और अब तो अरशद खान भी लेफ्ट हैंडर है, तो काफी लेफ्ट हैंडर्स टीम में हो गए हैं, ध्यान रख के चलना। यही रीजन है कि भाई दिल्ली के डिफरेंशियल हो सकते हैं एक ऑफ स्पिनर जिनको ज्यादा मौका लास्ट मैच में नहीं मिला, राइट हैंड बैटर और ऑफ ब्रेक ललित यादव में भी कुछ गेम चेंज करके जाए आपके लिए। बाकी इनके पास भी लेफ्ट हैंडर है, डेविड वार्नर, ऋषभ पंत, अभिषेक पोरेल और अक्षर पटेल, तो इनके पास कम थोड़ी है लेफ्टीज, दोनों टीम में लेफ्ट हैंडर है। लेकिन भाई दिल्ली की टीम में तो आपको राइट ऑफ स्पिनर बता दिया ललित यादव है, सामने की टीम में कोई ऑफ स्पिनर खास खिला नहीं रही। अगर कृष्णप्पा गौतम खेल जाए, मैं टेलीग्राम में आके नहीं बोलूंगा, जो वीडियो देखता फायदा होना चाहिए, मैं कुछ नहीं बोलूंगा। अगर कृष्णप्पा गौतम या कोई ऑफ स्पिनर खेल जाए, आप देख रहे हो कितने लेफ्ट हैंडर है, इस मैच में ऑफ स्पिनर्स का काम बनेगा जिस भी टीम में ऑफ स्पिनर है। ध्यान रख के चलना, मैं बोलने नहीं आऊंगा टेलीग्राम पे, आप वीडियो देख रहे हो आप ही के लिए ये चीज बोल रहा हूं ताकि आप फायदा उठाओ सिर्फ, और कोई नहीं, ठीक है। मैचअप एडवांटेज रहेगा ऑफ स्पिनर का। बाकी दिल्ली की टीम ये है अभी तक। भाई मेरे को लगता है शायद झाई रिचर्डसन की जगह लिजार्ड विलियम्स आ जाए। अगर आपको लिजार्ड विलियम्स पता ही नहीं कौन है तो आपको पता होना चाहिए भाई, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में अच्छे से समझाया। हो सकता है दिल्ली के लिए डेथ बॉलर बन जाए, साउथ अफ्रीकी फास्ट बॉलर है, अभी स्क्वाड में जुड़े हैं। बाकी ग्रैंड लीग कैप्टन आपके इस मैच में केएल राहुल, निकोलस पुरान और क्विंटन डिकॉक, जबकि दिल्ली से डेविड वार्नर और अक्षर पटेल, तो अच्छे खासे लेफ्ट हैंडर्स ही हैं इनफैक्ट इसमें केएल राहुल के अलावा। अब डिफरेंशियल्स कौन हो सकते हैं भाई? ललित यादव, रीजन ऑलरेडी बता दिया, लेफ्ट हैंडर वाला लॉजिक। झाई रिचर्डसन जो कि बिग बैश में तो बहुत विकेटें लेते हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के बाहर आके दिक्कत आई है, इंडिया में दिक्कत इनको आ रही है। लेग स्पिनर रवि बिश्नोई, क्योंकि ये लेफ्ट हैंडर्स के आगे बहुत बढ़िया गुगली यूज करते हैं। इनफैक्ट लेग स्पिनर को आप कई बार ना रोक देते हो कि लेफ्ट हैंडर के आगे मत लगाओ, लेकिन ये जो है ना रवि बिश्नोई, ये लेफ्ट हैंडर के आगे और खुशी से बॉलिंग करते हैं। वार्नर के आगे मैचअप देखा था, तीन बार आउट किया था, सोलह गेंद ग्यारह रन तीन आउट, ऐसा था क्या मैचअप? कमेंट करके बता दो, पिछली वीडियो देखी थी तो, ठीक है। मैं तो आपको स्टैट जितना याद है वो भी बताने की कोशिश करता हूँ, सही हूं मैं तो करेक्ट कर देना अगर गलत हूं तो। Yash Thakur right arm fast, ठीक है, ये लास्ट में से पांच विकेट निकाले थे इसी वेन्यू पे। अब वॉच आउट इफ प्ले, दोस्तों कुछ खिलाड़ियों का श्योर नहीं है खेलना। मिचेल मार्श की न्यूज ये थी एक हफ्ते के लिए बाहर हैं। कल मैंने एक जगह ये भी न्यूज पढ़ी कि खेलने के चांस है, बट मैं श्योर नहीं हूँ, खेल गए तो इंपॉर्टेंट है। मोहसिन खान खेल गए तो फिर अरशद खान की जगह खेलेंगे लेफ्ट आर्म फास्ट, बट इन दोनों में से कोई एक खेलेगा मुझे लगता है, जो भी खेलेगा आपका डिफरेंशियल का काम करेगा। ध्यान रख के चलना, टेलीग्राम पे बोल नहीं बोलने आऊंगा, यहाँ यूट्यूब पे बता रहा हूँ। अरशद खान नॉर्मली लोग अपनी लाइनअप में भी इंक्लूड नहीं करेंगे। कुलदीप यादव भैया ये आ गए तो इकाना के ग्राउंड पे इंपॉर्टेंट है, मैं वेट करूं कुलदीप यादव आए और सीधा छाएं, ठीक है। मुकेश कुमार ये भी डेथ बॉलर हैं, यदि आते हैं नॉट बैड ऑप्शन। तो ये प्लेयर्स में आएंगे एक दो ही, जो भी आएंगे उनका ध्यान रख लेना क्योंकि ये क्रूशल खिलाड़ी हैं, कुछ ना कुछ कर सकते हैं। ना अब आप देख रहे हो मेरी बोल्ड प्रिडिक्शन इस मैच को लेके। सबसे पहला जो आपको प्रिडिक्शन है, लखनऊ मेरे हिसाब से इस मैच को जीतेगी और अपनी स्ट्रीक इकाना स्टेडियम पे विनिंग की सही रखेगी। Delhi to lose at least छह विकेट, दिल्ली मेरे हिसाब से छह विकेट खोएगी अगर वो बल्लेबाजी पहले करती है, छह से ज्यादा भी खो सकती है।
One of Lucknow bowlers to surprise in dream team. जो ड्रीम टीम है उसमें शायद अरशद खान आपको काम करते दिख जाए या कोई नया बॉलर मनीमरन सिद्धार्थ आपको काम करते दिख जाए। यश ठाकुर ने लास्ट मैच में कर दिया, इस मैच में कोई नया बॉलर और कर सकता है या फिर कैप्टन बन सकते हैं नवीन उल हक या रवि बिश्नोई ग्रैंड लीग के सीधा। मैं आपको दिखाऊंगा ड्रीम टीम के, वो मेरे हैं भी combination. At least one opener to do well in this match for Lucknow, वो क्विंटन डिकॉक भी हो सकते हैं, राहुल भी। राहुल पे मुझे ज्यादा फीलिंग है बट डिकॉक भी हो सकते हैं। Spinners to come in the game here. Ekana stadium पे लास्ट मैच में 10 विकेट फास्ट को गई थी, 5 स्पिन को। आई थिंक स्पिनर्स इस मैच में गेम में आएंगे। नाउ अब हम दोस्तों अपने कॉम्बिनेशंस पे आ गए हैं। पहला कॉम्बिनेशन है opener plus death bowler. Simply Lucknow के ओपनर केएल राहुल और डेथ बॉलर नवीन उल हक को बैक किया है। थोड़ा सा अंडररेटेड हो गए हैं क्योंकि लास्ट मैच में स्टोइनिस ने काम कर दिया, राहुल की अभी तक स्कोरिंग तो बेस्ट आई नहीं है और बॉलिंग में भी यश ठाकुर 5 ले गए, उससे पहले मयंक 3 ले गए। तो जो मेन दो खिलाड़ी हैं डेथ बॉलर नवीन और राहुल ओपनर विकेट कीपर, उन पे थोड़ा दारोमदार कम हो गया। शायद इस मैच में दोनों एक्चुअली जो अपना रोल है वो करते दिखे और हमें ग्रैंड लीग में हेल्प करते दिखे। अच्छे खासे इसमें मैंने लखनऊ के प्लेयर्स रखे हैं। ओपनर डेथ बॉलर कॉम्बिनेशन है सीवीसी का, बाकी मैंने ज्यादा प्लेयर्स इसमें रखे हैं लखनऊ के, जबकि दिल्ली से एनरिक नोर्टिया, वार्नर, स्टब्स और अक्षर पटेल को रखा है। ऋषभ पंत इस कॉम्बिनेशन में नहीं है मेरे पास यहाँ, लेकिन आपको ऋषभ पंत मिलेंगे। ये टोटल मैंने ओपनर चेस बनाया है डीकॉक और राहुल को कप्तानी देके। अगर लखनऊ चेस करे, बाद में बल्लेबाजी करे, तो लखनऊ के सारे बॉलर्स रखने की कोशिश करिए जो मैक्सिमम मुझे पता थे खेलेंगे। अरशद का मुझे डाउट है इसलिए मैंने नहीं रखा, लेकिन अरशद को मैंने यहाँ पे रखा है बैकअप में। कल को कोई इनमें से नहीं खेल रहा तो अरशद को हम रखेंगे, अरशद नहीं खेल रहे तो मोहसिन खान को रखेंगे और निकोलस पुरान को आप उस केस में रख सकते हो अगर आपको लगता है एक विकेट जाएगी। मान लो आपको लगता है एक टाइम पे आके अक्सर राहुल को आउट कर रहे हैं तो उसके बाद सीधा सीधा हो सकता है, क्योंकि तब तक तो हमारे सीवीसी अच्छी स्कोरिंग कर चुके हैं, तभी हम ग्रैंड लीग जीतेंगे ना। उस टाइम पे हो सकता है कि सीधा सीधा लखनऊ का निकोलस पुरान को वन डाउन जा, मैच खत्म करके आया, रन रेट सारा का सारा लिया, तेज खेल के आ जाके। तो ये इस लॉजिक से ये तीनों प्लेयर्स आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, ले सकते हो ये खेले तो। बाकी दिल्ली का कोई बॉलर नहीं रखा, सिर्फ बैटर्स रखे हैं। अक्षर पटेल बैटिंग भी करते हैं इसलिए उनको टीम में रखा है। आपको चाहिए तो स्टब्स को रख सकते हो। यहाँ की विकेट अगर स्लो हो जाए तो ट्रिस्टन स्टब्स स्ट्रगल कर सकते हैं, उनको आदत पेसी विकेट्स की है, जैसे वानखेड़े में उन्होंने रन लगाए थे। अब ये इसमें भाई मैंने निकोलस पुरान जो लेफ्ट हैंड बैटर है उनको बैक किया है और उनके लेग स्पिनर रवि बिश्नोई को। एक चीज देख के चलना, दिल्ली के अच्छे खासे पेसर हैं इसमें मेरे पास, तो मैं चाह रहा हूं लखनऊ की अर्ली विकेट्स भी। डीकॉक नहीं है, देवदत्त पडिक्कल नहीं है, स्टोइनिस को रखा है जो पेस अच्छा खेलते हैं, पुरान मेरे कैप्टन है, राहुल को भी रखा है। राहुल से भी 30-35 के बाद विकेट आ जाए, इसीलिए दिल्ली के बॉलर्स भी रखे हैं। बाद में लखनऊ को जिताने में जब ये काम में आए बॉलर्स तो उसमें नवीन भी हैं, कृणाल पांड्या भी हैं और रवि बिश्नोई मेरे वाइस कैप्टन है, जिनसे मुझे मल्टीपल विकेट्स चाहिए। तो ये पूरा का पूरा लखनऊ का फेवर कॉम्बिनेशन थे और अभी भी मैं लखनऊ से हटा नहीं हूं क्योंकि लखनऊ मेरे हिसाब से काम करेगी। अभी भी मैंने वैसा ही कॉम्बिनेशन रखा।
लखनऊ के बॉलर ज्यादा रखे भाई, पांच मेन दिग्गज बॉलर और सीवीसी भी नवीन और रवि बिश्नोई। इसका रीजन क्या है पीयूष भाई, नवीन और रवि बिश्नोई रखने का? भाई मुझे लगता है कि अगर एक लो स्कोरिंग मैच हो, दिल्ली की टीम उतनी स्ट्रांग नहीं है, और इसीलिए मैंने दिल्ली के वार्नर को जहां ड्रॉप किया, मुझे लगता है रन्स कम बनेंगे, इसीलिए मैंने टीम का नाम रखा है दिल्ली कैपिटल बोल्ड आउट। दस विकेटें जाती हैं तभी तो ये सब हमारे लिए काम आएंगे ना, तभी तो इन सब का काम बनेगा। कैप्टन वाइस कैप्टन भी इतने चुने, टारगेट थोड़ा छोटा मिले, डीकॉक और राहुल ही उसको चेस कर जाए, कोई दिक्कत वाली ज्यादा बात नहीं है। ललित यादव को रखा है क्योंकि भाई लखनऊ में वैसे लेफ्टीज भी हैं और ललित यादव ऐसे केस में आपको बैटिंग भी दे ही देंगे। जहां मैं कह रहा हूं दिल्ली बॉल आउट हो गई तो ये फाइव सिक्स डाउन बैटिंग करेंगे ललित यादव भी, ठीक है। अब ये the class of KL, Rahul को मैंने कैप्टनसी दी है, साथ में वाइस कैप्टनसी पुरान को, यानी कि स्टार्ट भी अच्छी और फिनिश निकोलस पुरान के थ्रू। डीकॉक भी हैं और कोई मिडल में मेरे पास नहीं है ज्यादा। राहुल से मुझे अच्छी इनिंग्स चाहिए, स्ट्रॉन्ग होल्ड चाहिए, साथ में तीन बॉलर यश ठाकुर, नवीन और बिश्नोई है। इसमें मैंने झाई और नोटिया को भी रखा है क्योंकि अगर पुरान तक बैटिंग जानी चाहिए, दो तीन तो आउट होंगे, तो एक दो और तीन अक्सर जो कि थोड़ी बैटिंग में हमें देते हैं, दिल्ली से रखे हैं। इसमें पृथ्वी शॉ को मैंने नहीं रखा। अब दोस्तों ये जो है कॉम्बिनेशन, ये दिल्ली फेवर है। दिल्ली के जो दो बेस्ट प्लेयर हैं इन एब्सेंस ऑफ मार्श, वो वार्नर और अक्षर पटेल है। ऑफ कोर्स इसमें आप ऋषभ पंत और शॉ की भी गिनती कर सकते हो, बट जो मुझे ज्यादा कंसिस्टेंट लगते हैं पॉइंट देने के लिए वो वार्नर और अक्षर है। अगर दिल्ली को बैक करना है, जो इकाना स्टेडियम में चांस कम है, तो इनके बॉलर्स को गेम में आना होगा और वार्नर अक्षर को काम करना होगा। तो ये टोटली दिल्ली फेवर है। मैंने लखनऊ से केवल डीकॉक, राहुल, नवीन और कृणाल को रखा है। अब एक चीज मेरी गौर करनी होगी आपको, बहुत ध्यान से गौर करना भाई, यहां पर अगर कुलदीप यादव खेल गए आपके लिए मस्ट हैव है ऐसे कॉम्बिनेशन में। अगर कुलदीप यादव खेल गए और कुलदीप यादव के लिए ये विकेट अच्छी है, तो कुलदीप का भी मेरे भाई ध्यान रख लेना इस कॉम्बिनेशन में। मैं आपको लेके आ गया हूं आगे के कॉम्बिनेशन पे। दोस्तों जब सामने लेफ्ट हैंडर्स हो बहुत सारे, काम बनता है और स्पिनर्स का, लेकिन मैंने एक उल्टी टीम बना दी यार। मैंने दोनों लेफ्ट आर्म स्पिनर्स जो ऑलराउंडर्स हैं उनको बैक किया। लेफ्ट हैंडर्स के आगे आप कई बार अपने लेफ्ट आर्म स्पिनर को मौका नहीं देते, बट स्टिल मैंने कैप्टनसी दे दी अक्षर को, जो कि विद द बैट भी काम कर सकते हैं, दिल्ली की टीम में तो बैटिंग आई जाती है, और कृणाल पांड्या को वाइस कैप्टनसी, जो कि इकाना स्टेडियम पे बहुत बढ़िया बॉलिंग रिकॉर्ड रखते हैं। दोनों को सीवीसी ट्राई किया, बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है, दोनों टीम्स के दो दो बॉलर रखे हैं, रिचर्डसन और एनरिक नोटिया, नवीन और रवि बिश्नोई। बैटिंग में सिर्फ वार्नर और पंत को रखा है दिल्ली से, जबकि यहां से मैंने लखनऊ से राहुल, डीकॉक, पुरान को रखा है। दोनों विकेट कीपर इंपॉर्टेंट है अगर मैं सीवीसी दे रहा हूं स्पिनर्स को, क्योंकि फिर पंत और राहुल की ग्लव वर्क भी काम आ सकती है विकेट के पीछे। ये बोल गलोर इकाना स्टेडियम पे, जहां पे थोड़ा सरफेस ऐसा हो सकता है कि विकेट्स भी जाए, स्लो हो गया था लास्ट टाइम ये, तो इस रीजन से मैंने भाई ज्यादा से ज्यादा बॉलिंग प्लेयर्स को रखा है। यहाँ पे ये जो सब प्लेयर्स हैं मेरे लिए ओवर्स डाल सकते हैं, फुल मैंने अच्छे खासे बॉलर्स रखे हैं। इसमें कैप्टनसी झाई को दी, जो अभी तक टूर्नामेंट में जीरो विकेट निकाले हैं, जिन पे लोगों का ध्यान नहीं जाएगा।
ठीक है, यश ठाकुर पे भी ध्यान नहीं था ना, पांच विकेट ले गए तो झाई को भी ट्राई किया है। वाइस कैप्टनसी रवि बिश्नोई को दी है, कोई दिक्कत नहीं है, आप खलील को भी दे सकते हो, नवीन को भी दे सकते हो। मैंने जहां झाई को कैप्टनसी दी है तो दिल्ली के बॉलर को कैप्टनसी दी, इसलिए सिर्फ राहुल आपको देखने को मिल रहे हैं मेरे पास लखनऊ में, और कृणाल पांड्या उसके बाद बीच में कोई बैटर नहीं है, तभी तो मेरे पास काम आएंगे खलील, नोटिया, झाई। तो ये थोड़ा सा रिस्की है, इसमें अक्सर भी हैं अच्छे खासे बॉलर्स कवर्ड है दिल्ली के, और कैप्टन भी झाई रिचर्डसन है। अगर आप चाहो एक बॉलर कम करके यहाँ स्टोइनिस को बिठा सकते हो या किसी भी बीच के बैटर को बिठा सकते हो, ज्यादा ही रिस्क लिया मैंने। आयुष बदोनी ट्राई करने का मन है, दिस इज योर कॉम्बिनेशन जहां आप ट्राई कर सकते हो। Now Aussie mates, Marcus Stoinis को यहाँ कैप्टनसी दिया, हालांकि मार्कस स्टोइनिस को ओवर नहीं मिल रहे, बट देखते हैं कभी कभी ओवर डाल जाए तो अच्छे हैं। एक ओवर डाला टूर्नामेंट में विकेट भी है, और vice captaincy opener David Warner को दिया है। सच बताऊं, सच बता दूं क्या, इतना अच्छा कॉम्बिनेशन मुझे नहीं लग रहा, लेकिन मैं चाहता था एक कॉम्बिनेशन में आपको सीवीसी, स्टोइनिस और वार्नर को दूं। मेरा ज्यादा मन नहीं है इन पे पर्सनली, बट क्या है ना कि कई बार आप प्रेशर डाल देते हो, स्टोइनिस ने मार दिए साठ सत्तर, तो आप मुझे कहोगे एक कॉम्बिनेशन में भी कैप्टन नहीं है। बस ये वो कॉम्बिनेशन है जो मेरा इतना मन नहीं है। अगर आप मुझसे पूछोगे पांच ही टीम लगाने को है तो मैं कहूंगा इसको इग्नोर कर सकते हो। थोड़े से इसमें दिल्ली के बैटर्स भी ज्यादा है, पृथ्वी शॉ को भी रखा है, स्टब्स जो कि बहुत तगड़ी फॉर्म में है भाई, ये बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। हालांकि इकाना पे मुझे शक है स्टब्स आउट हो सकते हैं स्लोइश गेंद पे, बट फिर भी मैंने भाई काम इनका इसमें रखा है, ज्यादा टीम में नहीं रखा, यहाँ पे रखा है। डीकॉक राहुल हैं, बाकी वही बेसिक टीम है। लखनऊ के मैंने प्लेयर ज्यादा बैक किए हैं ग्रैंड लीग में, क्योंकि मैच भी इकाना स्टेडियम पे है। अगर आपको लगता है भाई कोई चेंज करना है, feel free to do so. Stoinis bowling भी कर गए फिर तो वो गेम चेंजर कैप्टन ऑप्शन है सीधा, क्योंकि बैटिंग तो जबरदस्त करते ही हैं। अब ये दोस्तों आप देख रहे हो मेरा टेलीग्राम चैनल, जहां पे अगर आप नहीं आए तो मैंने रोने लग जाना, मैं रोने लग जाऊँ, अच्छा लगता है यार मैं आके रोने लगूं। वन मिलियन से हम इतने करीब हैं, आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए, जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करिए। बहुत सता रहे हो वन मिलियन के लिए मुझे, देख रहा हूं मैं। अगली वीडियो में मिलने आता हूं, तब तक के लिए ध्यान रखिए, यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके जाना, टेलीग्राम लिंक में आ जाना, डिस्क्रिप्शन में नहीं चलेगा बहाना।